हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका माई टेक्निकल हेल्प में। इस वीडियो में हम जानेंगे कि एक sms करके किस तरह से हम जियो का एक्टिव प्लान में डेटा बैलेंस चेक कर सकते हैं, यानी कि हमारी एमबी कितनी यूज की है, कितनी बाकी है और डेली की कितनी हमें मिलती है। साथ ही हम जानेंगे कि हमारा जो एक्टिव प्लान है वो कब तक एक्सपायर हो रहा है, यानी कि प्लान की वैलिडिटी कब तक की है। तो चलिए वीडियो में आके जानते हैं इसके बारे में। आपकी इन्फॉर्मेशन के लिए मैं आपको यह भी बता दूं कि मैंने एक और वीडियो बनाई है, उसमें बताया है कि किस तरह से हम मिस कॉल करके यह डिटेल सब चेक कर सकते हैं। तो वो वीडियो की लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, साथ ही कुछ और वीडियो की लिंक भी मिल जाएगी। उस वीडियो को देख के आप और भी इन्फॉर्मेशन ले सकते हो। साथ ही आप चैनल को विजिट करके भी और वीडियो देख सकते हो। तो चलिए फाइनली जानते हैं कि किस तरह से हमें sms करना है और जानना है। तो चलिए मैं मैसेजिंग ऐप को ओपन करके आपको आगे दिखाता हूँ। मैसेजिंग ऐप में आपको कोई भी मैसेज नज़र नहीं आ रहे होंगे क्योंकि मैंने सारे मैसेज डिलीट किए हुए हैं। अब हमें मैसेज करने के लिए यहाँ पर प्लस आइकन पर क्लिक करना है, तो मैं यहाँ पर प्लस आइकन पर क्लिक कर लेता हूँ। तो हमें मैसेज को वन डबल नाइन पर सेंड करना है, तो मैं यहाँ पर नंबर वाले सेक्शन में वन डबल नाइन को टाइप कर देता हूँ। उसके बाद हमें बी एल लिख के मैसेज को सेंड करना है, तो मैं यहाँ पर नीचे टेक्स्ट बॉक्स में बी ए एल टाइप कर देता हूँ। अब नेक्स्ट हमें सिम को सेलेक्ट करना है, अगर हमारे फ़ोन में डुअल सिम एक्टिव है तो। मेरे फ़ोन में जियो और वी आई का सिम है, तो मैं यहाँ पर जियो को सेलेक्ट कर लेता हूँ। अब हमें मैसेज को सेंड करना है। अब हमारा मैसेज सेंड हो चुका है और कुछ ही टाइम में जियो की ओर से हमें एक मैसेज भी रिसीव हो चुका है। तो चलिए मैं मैसेज को ओपन करके आपको आगे दिखाता हूँ। तो यहाँ पर लिखा है बैलेंस फॉर जियो नंबर। तो सबसे पहले ऊपर लिखा है कौन सा प्लान हमारा एक्टिव है, तो यहाँ पर मेरा एक्टिव है फाइव डबल नाइन वाला प्लान। उसके नीचे लिखा है डेटा, तो कितना डेटा हमने यूज़ किया और कितना हमें डेली का मिलता है, यानी कि कितनी एम बी यूज की है या कितनी जी बी यूज की है और कितनी डेली की हमें मिलती है। उसके नीचे लिखा है sms के बारे में। उसके बाद लिखा है प्लान एक्सपायरी के बारे में, यानी कि प्लान की वैलिडिटी कब तक की है। उसके बाद नीचे एक और प्लान के बारे में बताया गया है जो कि एड ऑन प्लान है ग्यारह रुपये वाला, उसके बारे में यहाँ पे बताया गया है। तो आप इस तरह से एक sms करके जियो का बैलेंस और उसकी डिटेल चेक कर सकते हो। तो I hope कि मैंने वीडियो में जो आपको बताया वो आपको अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा। तो इस तरह की और भी वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को प्रेस कर दीजिए ताकि आपको न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। तो चलिए मैं अब आपसे बात करता हूँ नेक्स्ट वीडियो में।